Good morning second standard. कैसे हैं आप सब? आशा है कि आप सभी अपने घर पर सही और सुरक्षित होंगे। So take your Pratibha Hindi Pathmala book on page number sixty eight, lesson number twelve. Lesson का नाम है बहादुर रीपा। सो आज हम पढ़ेंगे लेसन नंबर ट्वेल्व bahadur ripa के जानकारी मैं इस लेसन द्वारा आपको दूंगा। सो बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन है। सो इसको पढ़ के और सुन के आपको बहुत सारी जो जानकारी और जो इसके संदेश जो अच्छा जो मिलेगा, मॉरल जो है। जैसे कि इस पाठ में रीपा नाम की लड़की जो कि त्रिपुरा के एक छोटे से गांव में रहती थी, उसके साथ उसकी माँ, दादी और एक साल का छोटा भाई ईशान भी रहता था। एक दिन अचानक उनके घर में आग लग गई और उस आग की चपेट में रीपा और उसका जो भाई ईशान दोनों कमरे में फंस गए, क्योंकि वो दोनों ही कमरे में खेल रहे थे। और भगदड़ में दादी और माँ बाहर दौड़ गई, क्योंकि उनको नहीं पता था कि रीपा और जो उसका छोटा भाई वो कमरे में खेल रहे थे। तो आग की लपटें को देखकर वो जल्दी से दोनों ही बाहर भाग गई। वह दोनों चिल्लाने लगी। आग को देखकर रीपा घबराई तो ज़रूर, मगर रीपा ने हिम्मत दिखाई। उसने अपने आप को और अपने भाई को कंबल में अच्छी तरह लपेट लिया और आग की लपटों से गुजर कर अपने भाई को सुरक्षित बाहर निकाल लाई। सभी रीपा की बहादुरी को देखकर दंग रह गए। यहाँ तक कि रीपा को उसकी बहादुरी के लिए प्रधानमंत्री द्वारा पुरस्कार भी मिला, जिससे वो बहुत खुश हुई। सो इस लेसन का जो मॉरल संदेश क्या है, हर कठिनाई का सामना बहादुरी से करना चाहिए। सो प्यारे बच्चों, जैसे रीपा ने कठिन समय में अपने आप को और अपने भाई को कैसे जो बहादुरी के साथ जो बचाया है, वैसे आप भी हर जो मुश्किल समय में अगर कोई भी आपके ऊपर कोई कठिनाई आए तो आप भी कोई अपने दिमाग के साथ जो क्या करना चाहिए, अपना जो हिम्मत जो वो दिखानी चाहिए, घबराना नहीं चाहिए, ठीक है। सो जैसे कि इधर पेज नंबर सिक्सटी नाइन के ऊपर है, एक प्रश्न भी है, रीपा ने कंबल क्यों लपेटा? आग से इसका जो दो उन्होंने ऑप्शन दिए है, आग से बचने के लिए या उसे ठंड लग रही थी। सो दोनों में से जो पहला जो है इधर लिखा ना, आग से बचने के लिए, ठीक है, इसका जो सही उत्तर है, इसको आपने क्या करना, बॉक्स में अपने टिक लगा देनी, ठीक है। सो बेटा आप सबने क्या करना है कि इस लेसन की क्या करना है, रीडिंग करनी है, ठीक है। अपने मम्मी की या पापा की हेल्प के साथ आपने क्या करना, इस लेसन की रीडिंग करनी है और रीडिंग करके इससे आपको और भी अच्छे से जो जानकारी मिलेगी, ठीक है। Thank you.